तो देखिए गाइस, सबसे पहले तो मैं आपसे कहना चाहूँगा, Delhi Police का आज कोई भी एग्ज़ाम नहीं है, लेकिन अभी तक चौदह से सत्रह नवंबर तक जितनी शिफ्टों के एग्ज़ाम हुए हैं उन्हीं शिफ्टों के आधार पर हम लोग Reasoning के क्वेश्चन देखेंगे। जिनका आने वाला शिफ्टों में एग्ज़ाम है वो लोग ऐसे क्वेश्चन लगा के जाइएगा और इस वीडियो को पूरा देखिएगा, और कोई भी क्वेरीज है आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। गाइस, आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित विकल्पों में से उस संख्या को चुनिए जो निम्नलिखित श्रृंखला में तीसरी संख्या से उसी तरह से संबंधित है जिस तरह से दूसरी संख्या पहली संख्या से संबंधित है। देखिए कैसे करेंगे। इस टाइप के क्वेश्चन में क्या होता है, जो तरीका पहले से दूसरे बनने में लगता है वही तरीका हम लोग आगे अप्लाई करते हैं क्वेश्चन मार्क बनाने में। तो हम लोग 101 से 10,202 बनाते हैं। कैसे बनाएंगे? तो हम लोग कर देते हैं 101 का होल स्क्वायर। 101 का होल स्क्वायर कितना होता है? 10,201 होता है। बनाना है 10,202, तो इसमें एक और जोड़ देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा 10,202। सेम टू सेम तरीका हम लोग 107 के लिए लगाएंगे। 107 का होल स्क्वायर कर देंगे और एक को इसमें जोड़ देंगे। 107 का स्क्वायर करेंगे तो हमारा आ जाएगा 11,449 और एक को जोड़ देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा 11,450। कितना आ जाएगा 11,450। Option B is right answer. एक कूट भाषा में रॉगर को 5 लिखा जाता है और M U L M O U L D S को 6 लिखा जाता है। उसी कूट भाषा में पिन का कोड क्या होगा? तो देखिए गाइस, रॉगर के सबसे पहले अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। इसमें टोटल अल्फ़ाबेट कितने हैं? 1 2 3 4 5। तो टोटल कितने हो गए अल्फ़ाबेट? 5। तो यहाँ पर ऊपर क्वेश्चन में कितने आ गया? 5। यही तरीका जो आगे पूछा गया है उसमें देख लेते हैं। M O U L D S, इसका कोड हमें पता ही है कितना है, 6, क्योंकि जो शब्द आपका दिया गया है इसमें भी टोटल अल्फ़ाबेट कितने हैं 6, इसीलिए ये 6 लिखा गया है। सेम टू सेम तरीका यही हम लोग लगाएंगे पिन के लिए। पिन के अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं और टोटल अल्फ़ाबेट इसमें कितने हो गए 3, तो 3 हमारा आंसर हो जाएगा। तो option D is right answer. अगला नीचे दिए गए विकल्पों में से उस संख्या को चुनिए जो निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगा। देखिए 37 से 33 बनाया तो हम लोगों ने क्या किया, 4 घटा दिया। 33 से 29 बनाया, 4 घटा दिया। 29 से 25 बनाया, 4 घटा दिया। पीछे सभी में 4 4 घटा तो आगे भी 4 घटेगा। 25 में हम लोग 4 घटाते हैं तो हमारा कितना आ जाता है 21, 21। Option C is right answer. अगला नीचे दिए गए विकल्पों में से उस अक्षर समूह को चुनिए जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगा। देखिए यहाँ क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, यहाँ पर क्या आएगा?
तो क्या करते हैं, सभी के पहले पहले अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं। आर से बनाते हैं टी, आर का अल्फ़ाबेट कोड होता है अठारह, टी का होता है बीस। तो अठारह से बीस बना कितना जोड़ा दो। अब टी से बनाते हैं वी, वी का कोड कितना होता है बाईस, बाईस बीस से बाईस बना तो कितना जोड़ा दो। पीछे सभी में दो जोड़ रहा तो आगे भी दो जोड़ेंगे तो दो जोड़ दिया चौबीस आ गया। चौबीस किसका अल्फ़ाबेट कोड होता है, एक्स का होता है। अब आगे जेड लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, पीछे सभी में दो जोड़ा तो आगे भी दो जोड़ देंगे, तो कितना आ गया छब्बीस। छब्बीस किसका होता है, जेड का, जो कि आगे दिया हुआ है। कंडीशन सही हो गई आपकी। तो पहला अल्फ़ाबेट हमें क्या मिल गया, एक्स। क्या मिल गया, एक्स। अब सभी के दूसरे दूसरे अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं। ए से बनाते हैं डी, ए का अल्फ़ाबेट कोड होता है एक, डी का होता है चार। एक से चार बना कितना जुड़ा तीन। अब डी से बनाते हैं जी, जी का कितना होता है सात, चार से सात बना कितना जोड़ा तीन। पीछे सभी में तीन तीन जोड़ा तो आगे भी तीन जोड़ेंगे, साथ में तीन जोड़ा दस, दस किसका होता है, जे का। दो अल्फ़ाबेट कौन से हो गए, एक्स और जेड। ऑप्शन ए भी कट, ऑप्शन बी भी कट, लेकिन ऑप्शन सी में स्टार्टिंग के दो अल्फ़ाबेट एक्स और जे हो गए। बाकी के तीन ऑप्शन आपके कट गए तो एक ऑप्शन बचा, यही आपका आंसर हो जाएगा, option C is right answer. Next है, उस शब्द युग्म का चयन कीजिए जिसके दोनों शब्द आपस में उसी प्रकार संबंधित हैं जिस प्रकार नीचे दिए गए शब्द युग्म के दोनों शब्द आपस में संबंधित हैं। तो बासी का विलोम शब्द होता है ताज़ा, तो अंतिम का क्या हो जाएगा, आरंभिक। तो option D is right answer. अगला है, दिए गए पैटर्न का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और उस संख्या को चुनें जो इसमें प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगी। यहाँ पर बताने कौन सा नंबर आएगा। तो एक एक पंक्ति को लेकर चलते हैं। पहली पंक्ति में हमें लाना है सत्रह। पहली पंक्ति में सत्रह के पीछे कौन कौन से नंबर हैं, तीन, चार और नौ। इन तीनों को सबसे पहले हम लोग जोड़ देते हैं। तीन चार प्लस नौ कितना आ जाता है, नौ चार तेरह, तेरह तीन सोलह। लाना है सत्रह तो एक और इसमें ऐड कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा सत्रह। सेम टू सेम तरीका हम लोग दूसरी पंक्ति में लगाएंगे। लाना है हमें पंद्रह, पंद्रह के अगल बगल पीछे नंबर कौन कौन से, सात, दो और पाँच, तीनों को जोड़ देते हैं। पाँच दो सात, सात सात चौदह, और चौदह में भी एक जोड़ दिया तो हमें क्या मिल गया पंद्रह, क्योंकि ऊपर भी एक जोड़ा था तो इसमें भी एक जोड़ देंगे। सेम टू सेम तरीका तीसरी पंक्ति में हम लोग यही लगाएंगे। छः आठ और तीन को जोड़ दिया, आठ छः चौदह, चौदह तीन सत्रह, और सत्रह में भी एक जोड़ देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा अट्ठारह। Option C is right answer. अगला, निम्नलिखित समीकरण को सही बनाने के लिए किन दो चिन्हों को आपस में बदलना होगा। सबसे पहले इक्वेशन को लिख लेते हैं, चौदह गुणे सोलह divide by eight plus two minus एक। तो ऐसा आपका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा आपका। प्लस की जगह गुणा कर देंगे, गुणा की जगह प्लस कर देंगे। ओके, क्योंकि हमें सत्रह लाना है, कर देते हैं। तो चौदह गुणा गुणा है, गुणा की जगह क्या कर देंगे, प्लस, फिर divide by eight plus two, plus है प्लस की जगह गुणा कर देंगे और माइनस एक। बॉडमास रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले डिवाइड वाला सॉल्व करेंगे तो सोलह बटे आठ हो जाएगा, तो चौदह प्लस सोलह बटे आठ है तो दो हो जाएगा आपका, इंटू टू माइनस वन। अब टू में टू का मल्टीप्लाई तो चौदह प्लस चार माइनस एक, अठारह माइनस एक मतलब आपका आ गया सत्रह। दोनों पक्ष आपके बराबर हो गए, तो option D is right answer. अगला नीचे दिए गए विकल्पों में से उस संख्या को चुनिए जो निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगा। यहाँ पर क्या आना है, क्या आना है बताना है आपको। देखिए बहत्तर से उनहत्तर बनाते हैं तो आपका क्या हो रहा है, तीन घट रहा है। उनहत्तर से चौंसठ बनाया, पाँच घट रहा है, मतलब दो दो का अंतर होता जा रहा है, पहले तीन फिर पाँच, अब आगे कितना होगा सात का अंतर। चौंसठ में सात घटाएंगे तो आपका आ जाएगा सत्तावन। अब आगे फिर दो का अंतर होगा, आप कितना घटाना होगा, नौ, नौ घटाना होगा। सत्तावन में नौ घटाएंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, अड़तालीस। कंडीशन अप्लाई हो गई तो आपका आंसर हो जाएगा fifty seven, option D is right answer. जो क्वेश्चन है कथन निष्कर्ष का, पहला कथन है कुछ बाइक कार हैं, तो गाइस बाइक का कुछ हिस्सा आपका कार में चला जाएगा, वेन डायग्राम आपका ऐसे बनेगा। और कुछ कार ट्रक हैं तो कार का कुछ हिस्सा ट्रक में चला जाएगा। अब निष्कर्ष है कुछ ट्रक बाइक हैं, देखिए ट्रक का दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है बाइक से, तो पहला कट। कोई बाइक ट्रक नहीं है तो ये भी सही हो जाएगा, दूर दूर तक कोई संबंध नहीं, ये भी आपका, ये वाला आपका सही हो जाएगा। आगे कहता है अब आपको बताना है कौन सा निष्कर्ष सही है, दो आपका दूसरा वाला निष्कर्ष सही हो रहा है तो इसके लिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन। देखिएगा सबसे पहले तो एक चीज़ देखिए, यहाँ ट्रक है, यहाँ पर भी बाइक है, यहाँ भी बाइक है और ट्रक है, मतलब दोनों एक ही चीज़ें हैं। और यहाँ पर एक केस आ रहा है नहीं वाला, तो इन that case जब दोनों चीज़ें समान होती हैं तो आपका या तो वाला क्वेश्चन या तो वाला आंसर सही हो जाता है, या तो निष्कर्ष एक या तो निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। अगला निम्नलिखित विकल्पों में से उस विकल्प को चुनिए जो निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में तीसरे अक्षर समूह से उसी तरह से संबंधित है जिस तरह से दूसरा अक्षर समूह पहले अक्षर समूह से संबंधित है। रैट को लिखा जा रहा है यू एक्स डब्ल्यू, तो टॉग को क्या लिखा जाएगा, तो रैट के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, जो तरीका रैट से लगेगा वही तरीका आगे अप्लाई करेंगे। तो इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं, आर का होता है अठारह, ए का होता है एक, टी का होता है ट्वेंटी। इसी से आपका बन रहा है यू एक्स डब्ल्यू. यू का कोड कितना होता है इक्कीस, एक्स का होता है चौबीस, डब्ल्यू का होता है तेईस। अठारह से इक्कीस बना तो आपका क्या हुआ, तीन जुड़ रहा है। एक से चौबीस बन रहा है तो आपका क्या हो रहा है, तीन घट रहा है। और बीस से तीन बन तेईस बन रहा है तो तीन जुड़ रहा है, मतलब एक सीरीज चले, पहले तीन जुड़ा फिर तीन घटा फिर तीन जुड़ा। यही तरीका हम लोग लगाएंगे आगे किसके लिए, टॉग के लिए टॉग के अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। टी का कोड होता है बीस, ओ का होता है पंद्रह, जी का होता है सात। सबसे पहले बीस में तीन जोड़ते हैं तो तेईस आ गया, फिर तीन घटा देते हैं तो बारह आ गया, फिर तीन जोड़ देते हैं तो आपका आ गया दस। इनके अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं W L J, W L J आपका आंसर हो जाएगा। Option A is right answer. ऊपर है प्रश्न आकृति, नीचे है उत्तर आकृति, कौन सा आंसर होगा? तो बना लेते हैं क्वेश्चन मार्क की जगह, ये देखिए इसको पूरा करते हैं, उसके बाद बीच में ये विकर्ण जाता है, इसको पूरा कर देते हैं, उसके बाद ये वाला विकर्ण पूरा कर देते हैं। ऐसा आपका फिगर बन रहा है। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहा है, ये बॉक्स वाला पूरा फिगर कौन से ऑप्शन में आ रहा है? ऑप्शन ए में, तो option A is right answer. अगला एक कूट भाषा में इसको इसके रूप में लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में बैकएंड का कोड क्या होगा? सबसे पहले जो पूछ दिया गया ऊपर उसको लिख लेते हैं, E M P T by D. इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं सबसे पहले। ई का अल्फ़ाबेट कोड होता है पाँच, एम का अल्फ़ाबेट कोड होता है तेरह, पी का अल्फ़ाबेट कोड होता है सोलह और टी का अल्फ़ाबेट कोड होता है बीस, बाई का होता है पच्चीस और डी का होता है चार। इससे आपका क्या बन रहा है, C J N Q W A. तो यहाँ पर सी का लिख लेते हैं। अब सी का अल्फ़ाबेट कोड होता है तीन, जे का होता है दस, एन का अल्फ़ाबेट कोड होता है चौदह, क्यू का अल्फ़ाबेट कोड होता है सत्रह, डब्लू का अल्फ़ाबेट कोड होता है तेईस और ए का होता है एक। देखिए पाँच से तीन बन रहा है तो आपका दो घटा, तेरह से दस बना तीन घटा, सोलह से चौदह बना दो घटा, बीस से सत्रह बना तीन घटा, पच्चीस से तेईस बना दो घटा और चौदह से एक बना तीन घटा। मतलब एक सीरीज चले, पहले दो घटा फिर तीन घटा फिर दो घटा फिर तीन घटा फिर दो घटा फिर तीन घटा। यही तरीका बैकएंड के अल्फ़ाबेट कोड में लगाएंगे। तो सबसे पहले बैकएंड के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। वी का कोड कितना होता है बाईस, फिर ए का होता है एक, सी का होता है तीन, ए का होता है एक, एन का होता है चौदह, टी का कितना होता है बीस। अब क्या करते हैं, सबसे पहले दो घटाते हैं क्योंकि ऊपर भी किया था। तो बीस में दो घटाया, बाईस में दो घटाया बीस। अब एक में तीन घटाएंगे बैकवर्ड चले जाएंगे तो आपका कितना आ जाएगा चौबीस। अब तीन में दो घटाएंगे तो आप आपका आ जाएगा एक, फिर एक में तीन घटाएंगे फिर से आपका आ जाएगा चौबीस। अब चौदह में दो घटाएंगे तो आपका आ जाएगा बारह, बीस में तीन घटाया तो सत्रह आ जाएगा। इनके अल्फ़ाबेट लिख देते हैं। बीस किसका होता है टी का, चौबीस होता है एक्स का, एक होता है ए का, फिर चौबीस होता है एक्स का, बारह होता है एल का, सत्रह होता है क्यू का। ये जो अल्फ़ाबेट मिले यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं? ऑप्शन डी में आ रहे हैं। Option D is right answer. अगला, एक कूट भाषा में अलर्ट को इसके रूप में लिखा जाता है, हार्ड को इसके रूप में लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में क्लॉथ का कोड क्या होगा? सबसे पहले अलर्ट के अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। अलर्ट के अल्फ़ाबेट कोड भी लिख लेते हैं। ए का कोड होता है एक, एल का होता है बारह, ई का होता है पाँच, आर का होता है अट्ठारह, टी का होता है बीस। ये जो नंबर रिसीव हुए हैं सेम टू सेम आपके क्वेश्चन में आ रहे हैं, मतलब क्वेश्चन में आ रहे हैं। अगला है आपका शब्द हार्ड, इनके अल्फ़ाबेट कोड लिख लेते हैं। एच का कोड होता है आठ, ई का होता है पाँच, आर का होता है अठारह, डी का होता है चार। ये जो नंबर मिले ये भी आपके क्वेश्चन में है। तो सेम टू सेम तरीका क्लॉथ के लिए भी लगाएंगे, सी एल ओ टी एच। इनके भी अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। सी का होता है तीन, एल का होता है बारह, ओ का होता है पंद्रह, टी का होता है बीस, एच का होता है आठ। ये जो नंबर मिले यही यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं? Option A, option A is right answer. अगला है, यदि प्लस तथा माइनस को परस्पर बदल दिया जाता है तो निम्नलिखित समीकरण का मान क्या होगा? तो समीकरण लिख लेते हैं, बहत्तर माइनस इक्यानवे डिवाइड बाई तेरह इंटू बारह प्लस छः। माइनस की जगह प्लस, प्लस की जगह माइनस कर देंगे तो बहत्तर माइनस की जगह प्लस कर देंगे, फिर डिवाइड बाई थर्टीन इंटू ट्वेल्व, अब प्लस की जगह माइनस। बॉडमास रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले भाग वाला सॉल्व करेंगे तो इक्यानवे में तेरह का डिवाइड करेंगे तो बहत्तर प्लस तेईस सत्ते इक्यानवे, सात बार कटा, इंटू बारह माइनस छः। अब बहत्तर प्लस बारह सते कितना होगा? बारह सते चौरासी। अब बहत्तर और चौरासी को जोड़ेंगे तो छः, ये आठ सात पंद्रह, एक सौ छप्पन में आपका जाएगा छः, तो कितना बचेगा? One fifty. Option B is right answer. अगला, एक कूट भाषा में पेपर को इसके रूप में लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में मॉर्न का कोड क्या होगा? तो पेपर के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, पी ए पी ई आर। इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। पी का कोड होता है सोलह, ए का होता है एक, पी का फिर सोलह होता है, ई का होता है पाँच, आर का होता है अट्ठारह। इससे आपका क्या बनना है? यू एफ यू और जे डब्ल्यू। इनके भी अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। यू का कोड होता है इक्कीस, एफ का होता है छः, फिर यू का होता है इक्कीस, जे का होता है दस, डब्ल्यू का होता है तेईस। अब देखिए सोलह से इक्कीस बना कितना जुड़ा पाँच, एक से छः बना कितना जुड़ा पाँच, सोलह से इक्कीस बना फिर जुड़ा पाँच, पाँच से दस बना फिर जुड़ा पाँच, और अठारह से तेईस बना कितना जुड़ा पाँच। सेम टू सेम तरीका हम लोग मॉर्न के लिए लगाएंगे। तो मॉर्न के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, M O U R N. इनके अल्फ़ाबेट कोड लिख लेते हैं। एम का कोड होता है तेरह, ओ का कोड होता है पंद्रह, यू का कोड कितना होता है? इक्कीस। आर का होता है अठारह और एन का होता है कोड चौदह। सभी में पाँच पाँच जोड़ देते हैं। तेरह में पाँच जोड़ा अठारह, पंद्रह में पाँच जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा बीस, इक्कीस में आप पाँच जोड़ देते हैं तो आ जाता है छब्बीस, अठारह में आप पाँच जोड़ देते हैं तो आ जाता है तेईस और चौदह में पाँच जोड़ दिया तो आ गया उन्नीस। इनके अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। अठारह किसका होता है? आर का। बीस किसका होता है? टी का। छब्बीस होता है जेड का, तेईस होता है डब्लू का, उन्नीस होता है एस का। तो R T Z W S आपका आंसर हो जाएगा। तो option D is right answer. अगला है, एक दर्पण को ए बी रेखा पर रखा जाता तो नीचे दी गई आकृति की सही दर्पण छवि को चुनिए। थोड़ा सा छोटा करते हैं, दर्पण प्रतिबिंब है तो दर्पण प्रतिबिंब कैसे बनेगा? लेफ्ट वाली चीज़ राइट में, राइट वाली चीज़ लेफ्ट में। तो सबसे पहले एक बॉक्स बनाते हैं दर्पण प्रतिबिंब के लिए। ओके, अब क्या करते हैं, बीच वाली ये जो लाइन है इसको भी यहाँ कर देते हैं। अब बीच में देखिए एक ये लाइन है आपकी, जैसे कि बीच में तो हो गई, अब ये किनारे से एक विकर्ण लगा हुआ है, ये कहाँ चला जाएगा? तो ये कैसे हो जाएगा? ये आपका ऐसा हो जाएगा। अब क्या करते हैं, अब चार की बारी है, चार कैसे लिखा जाएगा? चार आपका उधर चला जाएगा और वो भी कैसा हो जाएगा? उल्टा हो जाएगा, ऐसे। सॉरी थोड़ा वेट कीजिए, ऐसे ऐसे हो जाएगा चार। अब जब बीच में जो है डब्लू है, डब्लू आपका बीच में ही रहेगा सेम टू सेम। अब ये थ्री है, थ्री उधर चला जाएगा और उल्टा हो जाएगा। ओके, अब ये बीच में ये एक लाइन है और बीच में एक ब्लैक पॉइंट है, ये कैसे हो जाएगा? ये आपका किनारे साइड चला जाएगा और बीच में ये ऐसे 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 ब्लैक पॉइंट हो जाएगा। ओके, अब अगले है, अगला बीच वाला है जो फिगर, ये भी ब्लैक पॉइंट, ये कहाँ पर आ जाएगा? ये भी आपका ऐसे आ जाएगा, ऐसे ऐसे, फिर ये ब्लैक ब्लैक ब्लैक। तो ये जो फिगर बना है ये कौन से ऑप्शन में आ रहा है? ऑप्शन ए में। Option A is right answer. आज के इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।